हलो फ्रेंड्स मैं हूँ पंकच पंजवानी पिछले वीडियो लेक्चर्स में हमने ये एम्टी वाला कंसेप्ट दिखा था एम्टी डिक्ष्णरी हो, एम्टी टपल हो, एम्टी स्ट्रिंग हो या जीरो हो उन सबको जब इफ के साथ हम चेक करते हैं, तो वहां पे एम्टी होता है, तो हमें क्या मिलता है, फॉल्स मिलता है, और एम्टी नहीं होता है, तो ये कंसेप्ट आपने समझेते हैं, पिछले वीडियो लेक्चर में नहीं देखे हो, तो जाके देख लीजिए, आज हम नाया कोश्ण ल देखे लेते हैं, तो यहां पे आप देखो, एक function हमने define किया हुआ है, नाम दिया हुआ है, F5 कुछ भी नाम हो सकता है, and this function का working हमने यहां बता दिया है, function के अंदर तीन variables हैं, and यह function return कर रहा है, तो यह function तो बना हुआ है, लेकिन चलेगा कम, जब हम call करेंगे, तो यहां से हमने इसको call किया, तो जैसे ही call किया, तो control यहां जाएगा, जहां पर यह बना हुआ है, and x, y, z के अंदर यह value assign हो जाएगी, and return क्या होगा, x plus y, z and y plus 40, x plus y करोगे तो क्या हो जाएगा, 10 plus 20, 30 हो जाएगा, मतलब इस place पे हमें 30 मिलेगा, मैं comment में लिखके दिखाएता हूँ x plus y का जो result आएगा, वो 30 आजाएगा, comma, z के अंदर 30 है, तो 30 ही रहेगा, ठीके, comma z लिखा है, मतलब 30 written होगा, and y plus 40, y में हैं 20, तो 20 plus 40 किया, तो 60, तो यह value हमारा function return करेगा, कहां पे, जहां पे वो call हुआ था, मतलब यहां पे, ठीके, यहां पे यह values written होगी, ठीके, written होगी, तो यहां पे यह तीन values चाहरी है, तीन values मतलब written हो रही है, तो यह तरीके से tuple है, ठीके, and tuple को हम assign कर रहे हैं, तीन अलग-अलग variables में, ठीके, tuples की values को, हम तीन अलग-अलग variables में डाल रहे हैं, comma separate करके, तो यहां पे क्या होता है न, जो paking-unpaking वाला concept चलता है, मतलब यह जो पहली value 30 हो जाएगी, पहले variable x में, दूसरी value 30 जाएगी, दूसरे variable z में, तीसरी value 60 जाएगी, तीसरे variable double y नाम का जो variable दिया हुआ है, and फिर उनको print कर देंगे, print किस तरीके से किया है, देखो sequence देखो, पहले print किया है double y को, तो double y के अंदर क्या गया था, last वाला value 60, तो double y का value 60 प्रिंट होगा पहले, फिर comma लगा दिया है, फिर क्या हुआ, x को print किया है, तो x के अंदर क्या गया है, पहला value 30, तो 30 आएगा, and z का value भी 30 था, ये second वाला value 30 गया z में, तो यहाँ भी z print हुआ है, तो 30 print हुआ है, ठीक है, तो ये इसका output रहेगा, 60, 30, 30, इसको मैं run करता हूँ, तो ये देखो, 60, 30, 30 आगया, ये concept अगर आपको नहीं पता है न, x कोमा, y कोमा कोमा करके किसे value डालते हैं, तो एक अलग से मैं आपको दिखा रता हूँ, चलो यहाँ दिखा रता हूँ, देखो इस तरीके से हम value डाल सकते हैं, a, b, c, तो जैसे मैंने डाल दिया, 10, 20, 30, अब इसमें उतनी value हमें डालनी पड़ेंगी, जैसे कम डालेंगे न, जैसे मैंने 2 value डाली, इसको run किया, तो ये इदर आएगी, not enough values to unpick, तो ये tuple के form में यहाँ पे values होती है, कोमा लगा के जब हम लिखते हैं, तो यहाँ पे उतनी ही values होनी चाहिए, जितने हमने यहाँ पे variables यूज किये हैं, left में जितने variables यूज किये हैं, तो तीन value हमने पास की, तो a में चले जाएगा 10, b में जाएगा 20, c में जाएगा 30, मैं आपको print भी करके दिखा जाता हूँ, print किया a को, तो a में क्या आएगा, 10 आएगा, b में, एक line में print कर लो, अलग-अलग print कर लो, कोई दिखकर नहीं है, a, b, c, a में 10, b में 20, c में 30, तो इस तरीके से कोमा लगा के हम value पास कर सकते हैं, आप इसको अलग-अलग भी print करवा सकते हो, print किया b को, तो second value जो था, वो b में जाएगा, मतलब 20, b में गया, और third value 30, c में गया, ठीके, 10, 20, 30, तो यही चीज यहाँ पर भी हो दिखकर यह, x plus y का जो result आया, x plus y, 10, 20, 30 हो गया था, and z का value 30 था, तो 30, and y plus 40, मतलब y में था, 20, 20, 20, plus 40, 60, तो यह तीनों values इस तरीके से यहाँ पर रिटन होई, and यहाँ x, z, double y के अंदर पास हो गई, and यहाँ कुछ अलग sequence में हमने प्रिंट करवा दिया, तो उस हिसाब से यहाँ पर output आ गया, दूसरा question देखते हैं, इसी से related है, तो same question हमने यहाँ भी लिख दिया, मतलब same code था, वो यहाँ भी लिखा हुआ है, बस change क्या कर दिया, यहाँ पर comma की जगा, equal assignment operator को यूज किया, यह equal नहीं, assignment operator बोलते हैं, तो यहाँ पर क्या change आ जाएगा, ठीके, copy किया, इसको मैं paste कर देता हूँ यहाँ पर, ठीके, तो बस यह change हो गया है, comma की जगा, equal, assignment, तो assignment का concept मैं आपको बता रहता हूँ, जैसे यहाँ पर मैंने कर दिया, अभी आप देखो, यहाँ पर क्या आ रहा था, 10, 20, 30, मतलब पहली value गई, अभी, A में, दूसरी गई, B में, तीसरी गई, C में, अब अगर मैं यहाँ पर क्या लगा हूँ, assignment operator यूज कर लो, तो assignment operator के concept में क्या होता है ना, तीनों में same value चले जाएगी, तीनों, चार हों, जित्ते variable हो, तो जब same value assign करनी होती है, तो हम यह assignment operator लगा के, एक साथ कर सकते हैं, तो यहाँ पर जब same value डालनी होती है, तो तीन value डालनी जरूरी नहीं है, यसा जरूरी नहीं है, कि तीन value बलने तो तीन अलग-अलग value डालनी है, डाल भी सकते हो, अगर आप एक single value भी डालोगे ना, तो वो single value तीनों में चली जाएगी, ठीक है, जैसे मैं यह 10 डालता हूँ, 10 डाला, तो तीनों में 10 आ जाएगा, a में भी 10, b में भी 10, c में भी 10, लेकिन जब 3 value डाली, तो तीन value अलग-अलग variable में अलग-अलग नहीं जाएगी, तो यह टपल के फॉर्म में यहां पर पास हो जाएगा, a, b और c में, तो यह देखो, a में भी 10, 20, 30 आ गया, b में भी 10, 20, 30, c में भी 10, 20, 30, तो यह इस तरीके से होता है, तो यहां पर भी वही होगा, ठीक है, जब यहां पर function call हुआ, f5 से हमने function का नाम लिख के, हमने call किया, f5 function को, तो इसमें x, y, z के अंदर यह values है, 10, 20, 30, and यहां पर कुछ इस तरीके से हमने return किया है, मैं फिर से आपको comment करके बतायता हूँ, x प्लस y किया, तो 10 प्लस 20 हो गया, 30, comma, z की value 30 है, and y प्लस 40 किया, तो कितना आ जाएगा, y में 20 था, तो 20 प्लस 40, 60 हो गया, and यहां पर वही चीज हमारी return होगी, ठीक है, तो यह कुछ इसी तरीके का तो लिखा हुआ है, जैसा मैं नहीं यहां लिखा हुआ है, यहां पर x, y, z के form में x, z, y है, ठीक है, तो यहां पर 30 x में जाएगा, 30 z में जाएगा, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि comma नहीं लगा हुआ, यहां पर क्या होगा, यह पूरी values एक साथ, एक variable में जाएंगी, फिर एक साथ दूसरे variable में जाएंगी, फिर एक साथ तीसरे variable में जाएंगी, ठीक है, तो यह tuple के form में जायेगा मतलब X के अंदर भी 30-30-60 जायेगा Z के अंदर भी 30-30-60 जायेगा इन डबल Y के अंदर भी 30-30-60 जायेगा एंड यहां कुछ भी प्रिंट करवालो तो 30-30-60 आने वाला है इन तीनों में से कुछ भी sequence कुछ भी दे दो डबल Y भी 30-30-60 देगा X भी 30-30-60 देगा Z भी 30-30-60 देगा मतलब तीनों एक एक टपल देंगे हमें इसको रन करते हैं ठीक है तो आई हो की समझ में आया होगा आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके बताइए अगर कोई tricky question है तो वो मुझे कमेंट में जरूर भीजिए मैं उसको solve करूँगा यहां पर ठीक है अगर आपको समझ में नहीं आदा कि उसका output है सक्के से आ रहा है तो next video में मैं आपको try करूँगा कि उस code को लूँ और आपको explain करूँ Thanks for watching